ये ऐसा सवाल है जिसमें कि एक बार एक कॉन्सेप्ट का मैनिपुलेशन किया और फिर उस मैनिपुलेशन को यूज़ करके आप आगे से आगे कोई भी वैल्यू निकाल देते हो और तुरंत इंटीग्रेट कर देते हो। जैसा कि यहाँ पे इंटीग्रेट करवा रही है, फंक्शन दे दिया इसने x upon one plus x to the power four to the power one by four और जी एक्स डिफाइन करवा रहा है f of f of four times of function का फोर टाइम कंपोजिशन किया है और देन फिर जो भी चीज़ यहाँ जी एक्स बन के आएगी यहाँ पे उसको यहाँ रखेंगे और उसको फिर इंटीग्रेट करेंगे। तो बस यही चीज़ सीखनी है कि मैनिपुलेशन किस तरह से की जाती है। सवाल आया था 30 जनवरी JEE Mains 2024 का, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, पहले हमें निकालना पड़ेगा एफ एक्स से जी एक्स को निकालना पड़ेगा और जी एक्स को यहाँ रखना पड़ेगा, फिर इंटीग्रेट करना होगा। तो जी एक्स निकालने के लिए ये जो फंक्शन है इसका फोर टाइम्स कंपोजिशन की ज़रूरत है, फोर टाइम्स। और एफ एक्स देख, देखिए क्या दे रखा है, एफ एक्स इसने दिया हुआ है that is the x upon x upon one plus x to the power four to the power one by four, है ना। अब इस पे जब मैं एक सेकेंड टाइम इसको दो बार कंपोजिट करूंगा तो एफ ऑफ एफ एक्स लिखूंगा और सीधा सीधा एक काम करता हूं, एक्स की जगह पूरा एफ एक्स रख देता हूं, एक्स की जगह ये एफ एक्स, ये एफ एक्स ही है लेकिन इसको एक्स की जगह रखना है, तो x upon one plus x to the power four की पावर वन बाय फोर, ये तो देखिए x वाली जगह पे पूरा एफ एक्स रख दिया यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। और नीचे भी वही करेंगे वन प्लस वन प्लस, अब इस x की जगह ये पूरा ही फंक्शन रखा जाएगा, वो रहा सामने, ठीक है। तो उस जगह रखने के लिए इसको पहले मैं रख देता हूँ x upon one plus x to the power four की पावर वन बाय फोर है, लेकिन यहाँ पे ये पावर फोर था तो ऐसे लिखना पावर फोर पावर फोर और उस पूरे नंबर की ये जो वन प्लस के साथ में है x to the power four, ये फंक्शन आ गया यहाँ पे है, और उसकी पावर फिर कितनी लिख रहा है, ये वन बाय फोर पावर है, इसकी पावर वन बाय फोर है, इस प्रकार से इसको लिखना, ठीक है। अब देखिए क्या बनता है, ये बनेगा एक्स अपॉन, मैंने ठीक ही किया, one plus x to the power four था तो ये पूरा एफ एक्स आ गया, यहाँ पूरा एफ एक्स आ गया और उसकी पावर वन बाय फोर है और वन प्लस करके लिख रहा है। अब आप पूरी एक नज़र मारिए, देखिए x की जगह पूरा एफ एक्स है कि नहीं, x की जगह पूरा एफ एक्स है कि नहीं, ठीक है, x की जगह पूरा एफ एक्स है, one plus x की पावर वन बाय फोर है और उस पर जो पावर फोर थी वो तो हमने रखी रखी है, यहाँ पे ये पावर फोर थी, ठीक है ना, और उसकी पावर भी वन बाय फोर थी। बस यही एक चीज़ करनी है। इसको एक बार सिंप्लीफाई करके देख लेते हैं कि क्या नंबर आ जाता है। ये एक्स अपॉन, ये नंबर देगा आपको x upon One plus x to the power four की पावर वन बाय फोर, ये नंबर नीचे जाएगा, ठीक है ना। मुझे इसको यहाँ लिखना पड़ेगा पूरी तरह से दिखाने के लिए, ठीक है ना। तो ये जो नंबर है इक्वल्स टू इक्वल्स टू यहाँ ऐसा आएगा x upon one plus x to the power four की पावर वन बाय फोर, ये नीचे चला गया। अब नीचे नंबर, नीचे वाले नंबर की बात चल रही है, ठीक है ना। नीचे जो है इसको आप देखिए, यहाँ x to the power four लिखेंगे पहले, इसको यहाँ पे इंटू, ये नीचे ही है, अभी मैं नीचे इसको सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है ना। वन प्लस इसको लिखूंगा x की पावर फोर और यहाँ पे x ये पावर फोर हो गई, और ये जो वन बाय फोर के साथ में फोर पावर है तो ये पावर से क्लियर हो जाएगा, one plus x to the power four देगा, ठीक है। और ये वन प्लस करके है, इसकी पावर भी वन बाय फोर पावर है। बस यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना होता है, ये वाला काम आपने ठीक से कर लिया तो हो जाएगा फिर, है ना। X upon one plus x to the power four की पावर वन बाय फोर, ठीक है, कोई समस्या नहीं है। और इसमें ये देखिए, ये एलसीएम जब लेंगे by one, by one LCM लोगे तो one plus x to the power four plus x to the power four, तो ये बनाएगा one plus two times of x to the power four की पावर वन बाय फोर है, ठीक है। अब हम बात करें यहाँ जो एलसीएम लिया था one plus x to the power four की पावर वन बाय फोर एलसीएम था, तो one plus x to the power four की power one by four LCM भी तो था, तो वो भी रीसेट हो गया, वो जंप लेके ऊपर आ गया न्यूमरेटर में, और ये यहाँ पे इससे ये कट हो गया पूरा, है ना। तो अब अब इस चीज़ को देखें, मैं आपको जो बात बोल रहा हूँ कि मैनिपुलेशन जिसे हम कहते हैं वो कैसे काम करता है वो देखिए आप। तो यहाँ जो नंबर आ गया वो आ गया x upon x upon one plus two x to the power four की पावर वन बाय फोर। तो ये जो था एफ ऑफ एफ एक्स है। तो देखिए ये फर्स्ट है एफ एक्स, एफ एक्स है, और जब एफ ऑफ एफ एक्स निकाला तो यहाँ पे कितने बार आ गया, सब चीज़ वैसी की वैसी रही, एक्स वैसा ही रहा, वन अप की जगह वन है, और यहाँ two times of x to the power four आ गया कि पावर वन बाय फोर हो गया। अब एज पर मैनिपुलेशन चाहे इसको ये टेन टाइम्स करवाए कंपोजिट या टेन कितने भी एन टाइम्स करवाए, एन टाइम्स करवाए, सेम क्वेश्चन है, तो एन टाइम्स में एन लग जाएगा, फोर टाइम्स किया है तो फोर लग जाएगा। तो हमें जो ये वैल्यू चाहिए थी, जिसको ये जी एक्स कह रहा है, जिसको ये जी एक्स कह रहा है, मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ उसको x upon one plus four x to the power four की पावर वन बाय फोर। जब मेरे पास में जी एक्स आ गया तो अब मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ रख देंगे हम, और इसके बाद में हम बहुत ईजीली इसको इंटीग्रेट कर देंगे। तो बस मेन चीज़ यही होती है, जब आपके पास जी एक्स आ जाए, जी एक्स आपने निकाल दिया, तो अब जो इंटीग्रेट करना है ज़ीरो से लेके under root of two root five, two root five है ये, ठीक है, और एक्स स्क्वायर है और इंटू जी एक्स लिखना है। जी एक्स निकाल चुके हैं हम, x upon one plus four x to the power four की पावर वन बाई फोर, ठीक है। यहाँ तक कोई समस्या नहीं है, बात एकदम समझ में आ रही है कि किस तरह से चीज़ों को मैनिपुलेट किया गया है। मैं मेन फोकस इस चीज़ पे डाल रहा हूँ कि कैसे हमें हर बार चीज़ों को निकालने की ज़रूरत नहीं होती, मैनिपुलेट भी किया जाता है, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा आपका जीरो से लेके under root of two root five, बात क्लियर है। एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब डी एक्स आएगा, डी एक्स है, है ना, एक्स क्यूब डी एक्स आएगा divided by one plus four x to the power four की पावर वन बाय फोर। अब बात चलती है सब्सटीट्यूशन की कि सब्सटीट्यूशन क्या लें। जब कोई चीज़ ये जो भी कुछ नंबर है ये इसके अंदर वन बाय फोर पावर करके आ रहा है और यहाँ हम देख रहे हैं one plus four x four आ रहा है, तो हमें पता है कि एक्स फोर का जो डेरिवेटिव है वो फोर एक्स क्यूब होता है, तो वो आ ही जाएगा। लेकिन इसको हम किस तरह से लें, तो जो मेन चीज़ है सब्सटीट्यूशन में वो ये लेट कीजिए आप, ये बेस्ट रहने वाला है one plus four x four की पावर, इसको क्या करें क्योंकि ये वन बाय फोर पावर लेगा ना, तो हम इसको टी की पावर फोर कर दें। जब आप टी की पावर फोर करोगे ना तो वो फोर्थ रूट से फ्री हो जाएगा और फिर आगे का काम हो जाएगा। तो ये फोर फोर जा सिक्सटीन हो गया, सिक्सटीन यहाँ लिखूँ मैं, चलिए यहाँ लिख दिया जाए sixteen, sixteen x cube d x equals to this is four t cube d t, four t cube d t आ जाएगा और ये फोर टाइम्स भी कट जाता है, तो हम लिख सकते हैं four x cube d x equals to this is t cube d t. ये भी चीज़ हो गई, ठीक है ना। हमारे पास में जो ये नंबर था इसमें फोर नहीं है, कोई बात नहीं, हम I equals to क्या करेंगे, फोर से डिवाइड करके और फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, ठीक है। तो ये हो जाएगा। और लिमिट में भी चेंज करें, अब लिमिट में चेंज करें, लोअर लिमिट ज़ीरो प्लेस करें, तो ज़ीरो पुट करेंगे तो टी की पावर फोर आएगा। लोअर लिमिट में एल एल, मैं एल एल लोअर लिमिट को लिखता हूँ, टी की पावर फोर वन आएगा तो टी भी वन ही आएगा उसमें। हमें रियल नंबर निकालना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें मिलेगा वन। और अपर लिमिट निकालने के लिए क्या करेंगे आप, ये हो गई अपर लिमिट यू एल, ठीक है ना। तो उसमें वैल्यू रखेंगे ये वाली, ठीक है, one plus four times of x की जगह लिखेंगे under root of under root of two root five, two root five की पावर फोर की पावर फोर एक्स फोर है, ठीक है, ये टी फोर है। यहाँ से निकलना है हमारे टी की वैल्यू जो कि अपर लिमिट बनने वाली है, ठीक है ना। तो एक काम कीजिए, वन प्लस फोर है, है ना, ये जो पूरा रूट में है, रूट से फ्री करके मैं स्क्वायर कर दूंगा, टू रूट फाइव का स्क्वायर कर दूंगा, टी फोर आएगा। फिर इसको वन प्लस फोर इंटू ये फोर आएगा, ये इंटू फाइव आएगा, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव आएगा, इक्वल्स टू टी फोर होएगा। तो कितना हो गया, ट्वेंटी फोर या eighty, eighty one, eighty one equals to T four आएगा, दिखाई दे रहा है अब तक, ठीक है। तो इसका मतलब जो टी की वैल्यू है वो थ्री आएगी। यहाँ हम लेंगे क्यूब रूट, जब क्यूब रूट लोगे आप तो टी की वैल्यू थ्री देगा, तो अपर लिमिट थ्री डिसाइड हो जाएगी। लिख दी हमने, अपर लिमिट लिख दी, ठीक है। और जो नंबर था ऊपर, ऊपर क्या बन गया था, जब फोर से हमने डिवाइड किया था यहाँ पे, तो ये बन गया था फोर एक्स क्यूब, ठीक है ना, फोर एक्स क्यूब बन गया था, four x cube d x बना था। तो four x cube d x को क्यूब को लिखेंगे t cube d t, d t, नीचे नीचे हमने one plus x to the power four को टी फोर लिखा है, तो यहाँ टी फोर की पावर वन बाय फोर आएगा, तो ये टी आएगा, टी आएगा, तो वन बाय फोर हो गया और ये टी स्क्वायर बचा। तो टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन होना है, टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन होना है जो कि टी क्यूब बाय थ्री होगा और लिमिट वन से थ्री लगेगी। तो इस थ्री को मैं बाहर निकाल दूँ, वन बाई ट्वेल्व आएगा और टी क्यूब मतलब थ्री की पावर थ्री ट्वेंटी सेवन आएगा, माइनस का वन आएगा, वन आएगा और इसको हमें सॉल्व कर देना। ये आ गया आपका ट्वेंटी सिक्स बाई ट्वेल्व, यानी कि इसको लिख सकते हैं थर्टीन बाई सिक्स। तो गाइज यहाँ पे जो आंसर था वो बी ऑप्शन इसमें राइट था। JEE Mains 2024 का ये क्वेश्चन था और इस तरह से आप चीज़ों को मैनिपुलेट कर सकते हैं, मैनिपुलेट करके आगे बढ़ा सकते हैं और फिर जो है सारी चीज़ें ईजी हो जाती हैं।